Hello, welcome to study circle. अगर आप BPSC टीचिंग रिक्रूटमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एससीईआरटी की इंपॉर्टेंस को जानते हैं। तो इसी सीरीज़ में आज हम लोग क्लास नाइन्थ स्टैंडर्ड का हिस्ट्री चैप्टर फोर विश्व युद्धों का इतिहास पढ़ेंगे। तो अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। विश्व युद्ध का इतिहास। प्रथम विश्व युद्ध, इसका टाइम पीरियड क्या था? 1914 टू 1918। तो विश्व इतिहास में 1914 का वर्ष एक ऐसे युद्ध के लिए उल्लेखनीय है जिसने संपूर्ण विश्व को अपने आगोश में ले लिया और युद्धरत देशों ने अपने संपूर्ण संसाधन इसमें झोंक दिए। विश्व को लगभग तमाम देश इससे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित हुए। इस युद्ध ने कई देशों के राजनीतिक, आर्थिक स्थिति और नक्शा बदल दिए और इस युद्ध के कारणों को निम्नलिखित रूप में खोजा जा सकता है। तो किसमें? साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा। औद्योगिक क्रांति के बाद से ही बाजारों के विस्तार के लिए उपनिवेशों के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। ऐसे में पूर्व के साम्राज्यवादी आधिपत्य को चुनौती दिए बिना नए औपनिवेशिक क्षेत्र का निर्माण संभव नहीं था। इस दौर में जर्मनी और इटली का प्रवेश बहुत बाद में हुआ, इस कारण उन्हें कम ही उपनिवेश हाथ लगे, लेकिन उनकी साम्राज्यवादी लिप्सा रुकने का नाम नहीं ले रही थी। 1914 ईस्वी तक जब जर्मनी औद्योगिक क्षेत्र में काफी प्रगति कर चुका था, वह ब्रिटेन और फ्रांस को भी काफी पीछे छोड़ चुका था। जर्मनी को भी उद्योग के लिए कच्चे माल और फिर तैयार माल के लिए बाजार की आवश्यकता थी, किंतु एशिया और अफ्रीका के अधिकांश हिस्से को पुराने साम्राज्यवादी देश आपस में बांट चुके थे। ऐसी परिस्थिति में जर्मन साम्राज्यवादियों ने पतनशील तुर्की साम्राज्य की अर्थव्यवस्था पर अपना नियंत्रण करना चाहा। इसके लिए जर्मनी ने तुर्की के सुल्तान से बर्लिन से बगदाद तक रेलवे लाइन बिछाने की योजना पर स्वीकृति चाही। जर्मनी की इस योजना का फ्रांस तथा रूस ने विरोध किया। इधर 1905 में रूस जापान युद्ध में जापान के विजय से जापान की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा और परमान परवान चढ़ने लगी। तो ये इंपॉर्टेंट है कि 1905 में क्या होता है, रूस या जापान युद्ध हुआ था। क्या हुआ था? रूस जापान युद्ध 1905 में हुआ था और इसमें जापान जो है विजयी हुआ था। तो जापान की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा और परवान चढ़ने लगी। 19वीं शताब्दी के अंत तक अमेरिका भी एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभर कर सामने आ चुका था और वह व्यापार की स्वतंत्रता बनाए रखने में दिलचस्पी ले रहा था। दूसरी ताकत के उभरने से उसके हितों को खतरा था। नेक्स्ट कारण क्या था कि उग्र राष्ट्रवाद। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक यूरोप के देशों में राष्ट्रीयता का संचार उग्र रूप से होने लगा। समान जाति, धर्म, भाषा और ऐतिहासिक परंपरा के लोग एक साथ मिलकर अलग देश का निर्माण चाहने लगे। तुर्की साम्राज्य तथा ऑस्ट्रिया हंगरी में अधिकांश निवासी स्लाव जाति के थे। उन लोगों ने सर्व स्लाव आंदोलन की शुरुआत की, जो इस सिद्धांत पर आधारित था कि यूरोप के सभी स्लाव जाति के लोग एक राष्ट्र है। इसने ऑस्ट्रिया हंगरी का रूस के साथ संबंध कटु बना दिया। इसी तरह सर्व जर्मन आंदोलन शुरू हुआ, जिसका लक्ष्य बाल्कन प्रायद्वीप में जर्मन साम्राज्य का विस्तार था। इस प्रकार उग्र राष्ट्रवाद ने यूरोप के देशों के आपसी संबंध को तनावग्रस्त बना दिया।
तीसरा कारण क्या था? सैन्यवाद। यूरोपीय देश अपनी सैनिक शक्ति पर सारा ध्यान केंद्रित कर रहे थे। फ्रांस, जर्मनी आदि प्रमुख यूरोपीय देश अपनी राष्ट्रीय आय का लगभग 85 परसेंट सैनिक तैयारियों पर व्यय करते थे। कौन कौन देश? फ्रांस, जर्मनी आदि जो प्रमुख यूरोपीय देश थे वो अपना 80 परसेंट सैनिक तैयारियों पर व्यय करते थे। 1913 से 14 ईस्वी में फ्रांस के पास लगभग 8 लाख, जर्मनी में सात लाख साठ हजार और रूस में 15 लाख की स्थायी सेना थी। जल सेना के क्षेत्र में शुरू से ही इंग्लैंड का आधिपत्य था। जर्मनी ने इसको चुनौती के रूप में लिया और इंग्लैंड को नीचा दिखाने के लिए जहाजी बेड़ा बनाना शुरू किया। 1912 में जर्मनी ने इम्परेटर नामक जहाज बनाया जो उस समय का सबसे बड़ा जहाज था। इस प्रकार जर्मनी इंग्लैंड के बाद दूसरा सबसे शक्तिशाली राष्ट्र बन गया। तो क्या था, 1912 में जर्मनी ने इम्परेटर नामक जहाज बनाया। इस जहाज का नाम पूछता है कि जर्मनी ने जो जहाज बनाया था उसका क्या नाम था, तो उसका नाम था इम्परेटर। और जर्मनी क्या था कि इंग्लैंड के बाद दूसरा शक्तिशाली राष्ट्र बन गया था। तीस चौथा कारण क्या था विश्व युद्ध होने का कि गुटों का निर्माण। साम्राज्यवादी लिप्सा के शिकार शक्तिशाली देश अपने अपने हितों के अनुरूप अनुरूप गुटों का निर्माण करने लगे थे। एक समान स्वार्थ को केंद्र में रखकर राष्ट्र रणनीति तय करने लगे थे। परिणाम स्वरूप संपूर्ण यूरोप गुटों में बट गया था। यूरोप धीरे धीरे सैनिक शिविर का रूप लेते जा रहा था। यूरोप में यह प्रक्रिया उन्नीसवीं शताब्दी से ही जारी थी। यूरोप में गुटबंदी का जन्मदाता जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को ही माना जाता है। तो क्या हुआ कि जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को ही जर्मनी का जन्मदाता माना जाता है। उसने सन 1879 में ऑस्ट्रिया के साथ द्वैध संधि की और 1882 ईस्वी में एक त्रिगुट जो कि ट्रिपल अलायंस बना, जिसमें जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली शामिल है। तो क्या था कि त्रिगुट या ट्रिपल अलायंस कब बना? 1882 में। और इसमें कौन कौन थे? जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली, जिसका हम शॉर्ट फॉर्म में कर सकते हैं ए जी I T, Ajit, है ना। तो A for Austria Hungary, J for Germany और I T for Italy, है ना। कि अजीत, अजीत त्रिगुट में कौन था? अजीत था। ये त्रिगुट बिस्मार्क ने फ्रांस के विरुद्ध बनाई थी। तो ये त्रिगुट किसने बनाई थी? बिस्मार्क ने बनाई थी। और किसके विरुद्ध बनाई थी? फ्रांस के विरुद्ध बनाई थी। यद्यपि इटली की विश्वसनीयता संदिग्ध थी क्योंकि इसका मुख्य उद्देश्य यूरोप में ऑस्ट्रिया हंगरी के कुछ इलाके छीनना और फ्रांस की सहायता से त्रिपोली को जीतना था। इस त्रिगुट के विरुद्ध में फ्रांस और ब्रिटेन ने 1907 में एक त्रिदेशीय संधि जो कि ट्रिपल एंटेंट बनाई। तो किसने बनाई कि फ्रांस, रूस और ब्रिटेन ने 1907 में एक त्रिदेशीय संधि जिसे ट्रिपल एंटेंट कहा, कहा जाता है बनाई। तो इसको हम लोग क्या कैसे याद कर सकते हैं? फ्री, कि F for France, R for Russia and E for England, है ना। तो त्रिगुट में था अजीत और तुम्हारे ट्रिपल अलायंस में था फ्री। ये सामान्य हितों और समझदारी पर आधारित ढीला ढाला गठजोड़ था। इन दोनों गुटों की उपस्थिति ने युद्ध की भयावहता को तय कर दिया। घटनाक्रम 1914 में प्रारंभ हुए प्रथम विश्व युद्ध के पूर्व के वर्षों में इस तरह से घटनाएं घटित हो रही थी, जैसे मोरक्को का प्रश्न हो या बाल्कन प्रायद्वीप का मुद्दा, ये सभी युद्ध को निकट लाने का कार्य कर रहे थे। 1904 ईस्वी में आपसी समझौते के फलस्वरूप ब्रिटेन को मिस्र में उपनिवेश स्थापित करने की छूट मिली और फ्रांस को मोरक्को प्राप्त हुआ।
इससे जर्मनी को बड़ा क्षोभ हुआ। जर्मनी मोरक्को की स्वतंत्रता की दुहाई दे रहा था और फ्रांस अपने हित के आगे अंधा बना हुआ था। 1911 ईस्वी में फ्रांस ने मोरक्को के अधिकांश भाग पर अधिकार कर लिया। 1904 में ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया ने तुर्की पर अपना अधिकार जमा लिया और इस क्षेत्र को सर्बिया भी लेना चाहता था। वह बाल्कन क्षेत्र में एक संयुक्त स्लाव राज्य कायम करना चाहता था, इसलिए उसे रूस का समर्थन प्राप्त करना था। तो बाल्कन क्षेत्र के लोगों को क्या कहा जाता था कि स्लाव कहा जाता था। और ऑस्ट्रिया जो था, सॉरी सर्बिया जो था वो क्या चाहते थे कि बाल्कन क्षेत्र में एक संयुक्त स्लाव राज्य कायम करना चाहता था। रूस ने ऑस्ट्रिया को युद्ध छेड़ने की धमकी दी। इस पर जर्मनी खुलकर ऑस्ट्रिया के पक्ष में आ गया। अंततः रूस को पीछे हटना पड़ा, लेकिन इस घटना से रूस और जर्मनी में कटुता और बढ़ी। साथ ही जर्मनी फ्रांस के प्रति भी उतना ही विषाक्त था। जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क फ्रांस को पंगु बना देना चाहता था। उसने फ्रांस के धनी प्रदेश अल्सास और लारेन पर अपना अधिकार कर लिया। जर्मनी ने मोरक्को में भी फ्रांस को डटकर विरोध किया। फलतः यह खाई बढ़ती गई और इसने विश्व युद्ध को और विश्व युद्ध को और नज़दीक किया। युद्ध की शुरुआत। युद्ध की शुरुआत एक मामूली घटना से हुई। अगर संपूर्ण यूरोप में अगर संपूर्ण यूरोप गुटों में बटा होता और कटुता एवं विद्वेष का माहौल पहले से व्याप्त ना होता तो शायद ये घटना नहीं हो पाती। 28 जून 1914 को आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की बोस्निया की राजधानी साराजेवो में हत्या हो गई। कब हुई? 28 जून 1914 को आर्क ड्यूक फर्डिनेंड जो थे बोस्निया की राजधानी साराजेवो में हत्या हो गई। ऑस्ट्रिया ने इस घटना के लिए सर्बिया को जिम्मेदार ठहराया और सर्बिया के समक्ष मांगे रखी। सर्बिया ने स्वीकार करने से इनकार कर दिया क्योंकि इसे वह स्वतंत्रता पर कुठाराघात समझता था। फलतः 28 जुलाई 1914 को यानी कि 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। तो 28 जून को मर्डर हुआ और 28 जुलाई को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। रूस ने सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन दिया और युद्ध की तैयारी करने लगा। जर्मनी ने 1 अगस्त 1914 को और रूस ने 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। तो जर्मनी कब युद्ध में कूद पड़ा? फर्स्ट अगस्त 1914 और रूस थर्ड अगस्त 1914 को युद्ध में कूद पड़ा। फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। फ्रांस पर दबाव डालने के लिए जर्मन सेनाएं 4 अगस्त को बेल्जियम घुस गई। बेल्जियम कब घुसी? 4 अगस्त को। उसी दिन ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी और इस तरह यह व्यापक रूप धारण करने लगा। इसी क्रम में दूसरे देश भी लड़ाई में शामिल होते गए। जापान ने सुदूर पूर्व में जर्मनी के उपनिवेश हथियाने के उद्देश्य से जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। तुर्की और बुल्गारिया जर्मनी के तरफ हो गया। तुर्की और बुल्गारिया किसके साइड हो गए? जर्मनी की तरफ हो गए। त्रिगुट का सदस्य होने के बावजूद इटली कुछ समय तक तटस्थ रहा। अंततः वह भी जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी के खिलाफ युद्ध में शामिल हो गया। इस प्रकार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की हत्या युद्ध के तात्कालिक कारण के रूप में सामने आया। तो 1882 में जो बना था अजीत, तो उसमें क्या होता कि ये जो था इटली, ये उसमें चला गया, फ्री जो था ट्रिपल एंटेंट उसमें चला गया। तो युद्ध का अंत और शांति संधियां। 1917 में एक और महत्वपूर्ण घटना घटी, वह था रूस का युद्ध से अलग हो जाना। अब तक रूस के 6 लाख से अधिक सैनिक मारे जा चुके थे। रूस की अर्थव्यवस्था भी अत्यंत दयनीय हो गई थी। बोल्शेविक सरकार के, के सत्ता में आते ही इसके नेता लेनिन ने एक विज्ञप्ति जारी की, जिसमें दूसरे के क्षेत्रों को हथियार बिना और युद्ध के हर्जाने लिए बिना शांति स्थापित करने के प्रस्ताव रखे गए थे। यद्यपि ये शर्तें और युद्ध से रूस का हटना उसकी अपनी आंतरिक व्यवस्था की अपरिहार्यता अपरिहार्यता थी, लेकिन जर्मनी ने इसे रूस की कमजोरी माना और कुछ मुश्किल शर्तें रूस के समक्ष रख दिया। इसके बावजूद भी रूस इसे स्वीकार कर युद्ध से हट गया। मार्च 1918 में रूस जर्मनी से एक शांति संधि हुई और रूस युद्ध से पूर्णतः अलग हो गया। तो 1917 में क्या हुआ कि रूस युद्ध से अलग हो गया, क्योंकि इसमें रूस के छः लाख से अधिक सैनिक मारे जा चुके थे और रूस में अपना रूस जो रशियन रिवोल्यूशन है वो चल रहा था। तो रूस का युद्ध के हट जाने से युद्ध की समाप्ति की आवाज़ें उठने लगी। युद्धरत देशों ने यह प्रकटता तो अपनी इच्छा इच्छा नहीं ज़ाहिर की, लेकिन इन देशों की जनता ने युद्ध के खिलाफ आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। जगह जगह सैनिक विद्रोह होने लगे। रूस की नई सरकार से पूरे विश्व में आम जनता का मनोबल ऊँचा हुआ। युद्धरत देश की जनता अपनी ही सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने लगी। जर्मनी के यू नौ यू नौका नामक पनडुब्बियों ने ब्रिटिश बंदरगाह की तरफ़ जाने वाले जहाज़ों को डुबाना शुरू किया, जिसमें लुसितानिया नामक जहाज़ को डुबाने से अमेरिका में प्रतिक्रिया हुई, क्योंकि उसमें अमेरिकी नागरिक सवार थे। तो जब पूरे देश में युद्ध खत्म करने का डिमांड शुरू हुआ, लेकिन जर्मनी अपने आप को बहुत पावरफुल समझने लगा और जो यू नौ यू नौका नामक पनडुब्बियाँ थी जर्मनी की, वो जहाज़ों को डुबाना शुरू किया। और उसने क्या किया, एक ब्रिटिश ब्रिटेन का एक नाव था लुसितानिया, उसको डुबा दिया और उसको डुबाने से अमेरिका में प्रतिक्रिया हुई। क्यों प्रतिक्रिया हुई? क्योंकि इसमें अमेरिकी नागरिक सवार थे। अमेरिका के मना करने पर भी जब जर्मनी ने अपनी कार्यवाही नहीं रोकी, तब अमेरिका ने 6 अप्रैल 1917 को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। तो अमेरिका युद्ध में कब कूद पड़ा? 6 अप्रैल 1917 को। अमेरिका के युद्ध में शामिल होने से युद्ध की स्थिति ही बदल गई। जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया और जर्मनी तथा उसके सहयोगी देशों की हार होने लगी। बुल्गारिया सितंबर में युद्ध से अलग हो गया। अक्टूबर में तुर्की ने समर्पण कर दिया। ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी ने में राजनीतिक असंतोष बढ़ रहा था। तीन नवंबर 1918 को ऑस्ट्रिया तथा हंगरी के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया। तो क्या हुआ? थर्ड नवंबर 1918 को ऑस्ट्रिया तथा हंगरी, जहाँ से युद्ध की शुरुआत हुई थी, कितने सम्राट के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया। जर्मनी में एक क्रांति फूट पड़ी और जर्मनी एक गणराज्य बन गया। जर्मन सम्राट कैसर विलियम द्वितीय पलायन कर हॉलैंड चला गया और नई जर्मन सरकार ने 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर किया और इस प्रकार युद्ध समाप्त हो गया। तो शुरू कब हुआ था? 28 जुलाई 1914 को और खत्म कब हुआ? 11 नवंबर 1918 को। आगे क्या हो रहा है कि ऐसे में अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन ने जनवरी 1918 को शांति का एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया, जो चौदह सूत्रों के नाम से चर्चित हुआ। तो वो जो चौदह सूत्री कार्यक्रम था वो किसने प्रस्तुत किया था? वुड्रो विल्सन ने। और कब? जनवरी 1918 में। इसमें राज्यों के बीच खुली बातचीत चलाना, जहाजरानी की स्वतंत्रता, हथियारों में कमी, बेल्जियम की स्वतंत्रता, फ्रांस को अल्सास तथा लॉरेन की वापसी, यूरोप में स्वतंत्रता, स्वतंत्र राज्यों की स्थापना, सभी राज्यों की स्वतंत्रता की जमानत के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना जैसी बातें शामिल थी। तो इस चौदह सूत्री कार्यक्रम में क्या किया था कि सभी राज्यों के बीच खुली बातचीत चलाना, जहाजरानी की स्वतंत्रता, हथियारों की कमी, बेल्जियम की स्वतंत्रता, फ्रांस की अल्सास तथा लॉरेन की वापसी, यूरोप में स्वतंत्र राज्यों की स्थापना, सभी राज्यों की स्वतंत्रता की जमानत के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स थे। तो अब नेक्स्ट क्या है कि वर्साई की संधि। जनवरी और जून 1919 के बीच विजयी शक्तियों मित्र राष्ट्रों का एक सम्मेलन पेरिस के उपनगर वर्साई और फिर पेरिस में हुआ। हालाँकि इस सम्मेलन में 27 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था, लेकिन तीन देश कौन कौन थे? ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ही निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। तो कौन कौन तीन देश थे? ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका। यही लोग क्या कर रहे थे? निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लीमेंसू, ये तीनों प्रमुख व्यक्ति थे जो शांति संधि की शर्तें तय कर रहे थे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि जब वर्साई की संधि हो रही थी तो अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? वुड्रो विल्सन। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? लॉयड जॉर्ज। और फ्रांस के प्रधानमंत्री कौन थे? जॉर्ज क्लीमेंसू। तो ये तीनों ही क्या थे? जॉर्ज, ये तीनों ही प्रमुख व्यक्ति थे जो शांति संधि की शर्तें तय कर रहे थे और पराजित राष्ट्रों के मत्थे इसे मढ़ रहे थे। सम्मेलन में पराजित राष्ट्रों को कोई महत्व नहीं दिया गया। रूस को भी इस शांति संधि की प्रक्रिया से बाहर रखा गया। मुख्य संधि जर्मनी के साथ 28 जून 1919 को हुई। इसे वर्साई की संधि के नाम से जाना जाता है। तो जो मर्डर हुआ था वो 28 जून 1914 को हुआ था और वर्साई की संधि कब हुई? 28 जून 1919 को। पराजित जर्मनी को संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया। संधि में जर्मनी को युद्ध का जिम्मेदार बताया गया। फ्रांस को अल्सास लारेन का क्षेत्र वापस दे दिया गया। जर्मनी की सार क्षेत्र की कोयला खदानों को पंद्रह वर्ष के लिए फ्रांस को दे दिया गया तथा इसका प्रशासन राष्ट्र संघ के अधीन कर दिया गया। जर्मनी को अपने युद्ध पूर्व क्षेत्र का कुछ भाग डेनमार्क, बेल्जियम, पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया को भी देना पड़ा। क्या किसको किसको देना पड़ा? डेनमार्क, बेल्जियम, पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया को। राइन नदी की घाटी क्षेत्र को सेना रहित करने का फैसला किया गया। संधि के तहत जर्मनी की सेना एक लाख तक सीमित कर दी गई। उससे वायुसेना और पनडुब्बियां रखने का अधिकार छीन लिया गया। जर्मनी के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों ने आपस में बांट लिए। टोगा और कैमरून को ब्रिटेन और फ्रांस ने आपस में बांट लिया। तो उसके जो मुख्य उपनिवेश कौन थे? टोगा और कैमरून को ब्रिटेन और फ्रांस ने आपस में बांट लिया। दक्षिण पश्चिम अफ्रीका और पूर्वी अफ्रीका में स्थित जर्मन उपनिवेश ब्रिटेन, बेल्जियम, दक्षिण अफ्रीका और पुर्तगाल को दे दिए गए। प्रशांत क्षेत्र में स्थित उसके उपनिवेश तथा चीन में उसके सारे अधिकार क्षेत्र जापान को दे दिए गए। युद्ध के दौरान चीन मित्रों, चीन मित्र राष्ट्रों का सहयोगी था और पेरिस सम्मेलन में उसका प्रतिनिधि भी शामिल हुआ था। परंतु जर्मनी के अधिकार या नियंत्रण नियंत्रण करने वाले चीनी क्षेत्र चीन को नहीं लौटाए गए, बल्कि वे जापान को दे दिया गया था। युद्ध में मित्र राष्ट्रों को जो हानि एवं क्षति हुई थी उसका हर्जाना भी जर्मनी को भरना था। इसके लिए उसे छह अरब दस करोड़ पाउंड की भारी रकम निश्चित की गई। जर्मनी के सहयोगियों के साथ अलग से संधियां की गई। ऑस्ट्रिया हंगरी को विभाजित कर दिया गया। ऑस्ट्रिया से कहा गया कि वह हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया और पोलैंड की स्वाधीनता को मान्यता दे। उसे अपने क्षेत्र में भी इन देशों को और इटली को देने पड़े। बाल्कन क्षेत्र में अनेक परिवर्तन किए गए, अनेक राज्य बनाए गए और उनके बीच भूभागों का हस्तांतरण किया गया। बाल्टिक राज्य जो रूसी साम्राज्य के भाग थे स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। तुर्की के साथ की गई संधि में तुर्की साम्राज्य को पूरी तरह छिन्न भिन्न कर दिया गया। ब्रिटेन को फिलिस्तीन और मेसोपोटामिया मेसोपोटामिया दे दिया गया और फ्रांस को सीरिया दे दिया गया। क्षेत्रों और देशों का यह हस्तांतरण जिस व्यवस्था के तहत किया गया उसे शासन देश या मैंडेट व्यवस्था कहा जाता है।
सिद्धांत रूप में शासन देश या मैंडेट जाने वाली शक्ति अर्थात ब्रिटेन और फ्रांस को इन देशों का शासन चलाना था। वास्तव में उनका शासन उपनिवेशों की तरह किया जाने लगा। तुर्की के क्षेत्र का अधिकांश भाग यूनान और इटली को दे दिया गया और खुद तुर्की को एक छोटा सा राज्य बनाने का निर्णय लिया गया। इन शांति संधियों का एक प्रमुख अंग था कि राष्ट्रसंघ का प्रसंविदा। राष्ट्रसंघ मतलब लीग ऑफ नेशंस। अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन के चौदह सूत्री सिद्धांत में इसकी चर्चा थी। इसके उद्देश्य थे शांति और सुरक्षा बनाए रखना, अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का शांतिपूर्ण निपटारा करना और सदस्य देशों को युद्ध का सहारा न लेने के लिए बाध्य करना। इसका एक महत्वपूर्ण प्रावधान प्रतिबंधों से संबंधित था। इसके अनुसार किसी भी आक्रमणकारी देश के खिलाफ आर्थिक और सैनिक कार्रवाई करना शामिल था। इसके प्रावधानों में सदस्य राष्ट्रों के श्रमिकों की दशा और सामाजिक स्थिति को सुधारने के उपायों को शामिल किया गया था। अब युद्ध और शांति संधियों के क्या परिणाम हुए, इसे पढ़ते हैं कि अब तक के हुए युद्धों में प्रथम विश्व युद्ध सबसे भयावह थी और इसकी व्यापकता और बर्बादी त्रासदपूर्ण थी। विभिन्न अनुमानों के अनुसार लगभग 45 करोड़ लोग इस विश्व युद्ध से प्रभावित हुए। लड़ाई में या अन्यथा मरने वालों की संख्या 90 लाख बतलाई जाती है, जो युद्ध में भाग लेने वाली संख्या का लगभग सातवां भाग है। लाखों लोग अपंग हो गए। हवाई हमलों, अकालों और महामारियों में भारी संख्या में असैनिक लोग मारे गए। विभिन्न देशों की राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई। इससे अनेक सामाजिक समस्याएं खड़ी हो गई। तो इससे निपटारा करने के लिए एक नई राजनीतिक व्यवस्था का उदय हुआ। प्रथम विश्व युद्ध और इसके बाद संपन्न शांति संधियों ने अनेक देशों की राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन किया। कई राजतंत्र नष्ट हो गए। कई देशों में लोकतांत्रिक व्यवस्था का उदय हुआ एवं नई साम्यवादी सरकार से विश्व जनमत रूबरू हुआ। तीन शासक वंश नष्ट हो गए, यथा रूस का रोमानोव शासन, जर्मनी का होहेनज़ोलर्न और ऑस्ट्रिया हंगरी में हैब्सबर्ग के शासक वंश समाप्त हो गए। तो कौन कौन शासक वंश नष्ट हुआ कि रूस का रोमानोव शासन, जर्मनी का होहेनज़ोलर्न और ऑस्ट्रिया हंगरी में हैब्सबर्ग के शासक वंश समाप्त हो गए। युद्ध के कुछ ही समय बाद तुर्की में उस्मानिया वंश का शासन समाप्त हो गया और उसके कुछ बाद जो उस्मानिया वंश का शासन था तुर्की में वो भी समाप्त हो गया। ऑस्ट्रिया और हंगरी दो अलग अलग स्वतंत्र राज्य बन गए। चेकोस्लोवाकिया और युगोस्लाविया दो स्वतंत्र देशों के रूप में उभरे। पोलैंड भी स्वतंत्र देश के रूप में सामने आया। यूरोप का वर्चस्व समाप्त हुआ और संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व शक्ति बनकर उभरा उभरा। वह सैनिक और आर्थिक दृष्टि से यूरोप को पीछे छोड़ दिया। कुछ ही समय बाद विश्व रंगमंच पर सोवियत रूस भी विश्व शक्ति के रूप में सामने आया। एशिया और अफ्रीका के देशों में चल रहे स्वाधीनता आंदोलन को भी बल मिला। यूरोप की श्रेष्ठता का दावा इस युद्ध से धूमिल हुई क्योंकि साम्राज्यवादी यूरोप सदैव इस प्रचार को हवा देता था कि यूरोप और यूरोपीय लोग श्रेष्ठ है। रूस और जापान का 1905 का युद्ध और इसमें रूस के पराजय से भी ये मिथक टूटा। साथ ही एशिया और अफ्रीका के देशों में स्वाधीनता आंदोलन तीव्र हुआ। तो यूरोप के लोग क्या करते थे, हमेशा अपने आप को श्रेष्ठ बताते थे, लेकिन जब विश्व युद्ध में हार के बाद ये उनका श्रेष्ठता का दावा था, ये मिथक टूट गया। इसका ये मिथक टूटने का एक और कारण था कि जब रूस और जापान का 1905 में युद्ध हुआ तो इसमें रूस की पराजय हुई और जापान की जीत हुई। तो इससे क्या हुआ कि इससे भी ये मिथक टूटा कि हाँ यूरोपीय लोग ही श्रेष्ठ होते हैं।
द्वितीय विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार। प्रथम विश्व युद्ध की भयावहता और व्यापकता से लोग आक्रांत थे। सभी राष्ट्र भविष्य में ऐसे किसी युद्ध की कल्पना से बचना चाहते थे। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी बनाया गया, लेकिन वर्साई और पेरिस की संधियों ने अगले विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार कर दी थी। जिस तरह से पराजित राष्ट्रों पर निर्णय थोपे गए, उनका अपमान किया गया, इससे यही स्पष्ट था कि अगला विश्व युद्ध होकर रहेगा। यद्यपि इतना शीघ्र इसकी शुरुआत हो जाएगी, इसकी कल्पना शायद किसी ने नहीं की थी। प्रथम विश्व युद्ध साम्राज्यवाद को समाप्त नहीं कर सका, बल्कि इसकी समाप्ति के उपरांत जो समझौते हुए उससे साम्राज्यवाद का वेग और प्रचंड हुआ। यद्यपि युद्ध को रोकने के लिए राष्ट्र संघ नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना की गई, परंतु यह अपनी आरंभिक छोटी मोटी सफलताओं के बावजूद भी युद्ध रोकने में सफल नहीं हो सका। तो द्वितीय विश्व युद्ध का समयकाल क्या था? यह 1939 से शुरू हुआ और 1945 में एंड हुआ। तो द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? 1939 उन्नीस सौ उनचालीस में और खत्म कब हुआ? 1945 में। तो पेरिस की शांति समझौते से असंतुष्ट राज्यों ने 1936 के अंत तक इस व्यवस्था के अंतर्गत अपने कर्तव्यों से स्वयं को मुक्त कर लिया था। अब ये अपनी क्षतिपूर्ति का दावा कर रहे थे, जिसका अर्थ क्षतिपूर्ति न होने पर केवल युद्ध ही हो सकता था। इस खतरे के कारण ब्रिटिश सरकार जो अपनी ओर से निशस्त्रीकरण करके एक उदाहरण प्रस्तुत करना चाहती थी, ऐसा करने का इरादा छोड़ दिया और प्रतिरक्षा के नाम पर सशस्त्रीकरण में जुट गई। राष्ट्र संघ इन तमाम घटनाओं का मौन और मूक साक्षी बना रहा। अंततः वह घड़ी ही आ ही गई द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की चर्चा के क्रम में प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति और पेरिस संधि से लेकर 1939 तक के घटनाक्रम का उल्लेख प्रासंगिक होगा, जिसकी अपरिहार्य परिणति के रूप में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ। तो क्या था पहला कारण कि वर्साई की संधि की विसंगतियां। द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण वर्साई की संधि में ही हो गया था। पेरिस शांति सम्मेलन में ही सिद्धांतों की बातों को विजित राष्ट्र गुप्त संधियों के माध्यम से झुटलाते भी रहे। सोवियत रूस ने गुप्त संधि की शर्तों का भंडाफोड़ कर जहां एक विजित राष्ट्रों की हकीकत को उजागर किया, वहीं पराजित राष्ट्र सत्य से परिचित हो बौखलाहट से भर गए। दूसरा कारण क्या था कि वचन की विमुखता। तो राष्ट्रसंघ के विधान पर हस्ताक्षर कर सभी सदस्य राज्यों ने वादा किया कि यह सामूहिक रूप से सबकी प्रादेशिक अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करेंगे। अवसर आने पर इन समस्त आने पर सब समर्थ राष्ट्र पीछे हटते गए और रूस को सदस्य नहीं बनाया गया था। अमेरिका सद, अमेरिका सदस्य बनने से इनकार कर दिया था। चीन जापान की साम्राज्यवादी नीतियों का शिकार होता रहा और इटली अबिसिनिया को रौंदता रहा। फ्रांस चेकोस्लोवाकिया के विनाश में सहायक हुआ। हिटलर चेक राज्यों को हड़पता रहा और ब्रिटेन तथा फ्रांस देखते रहे। धोखेबाजी की नीति से आक्रमण प्रवृत्तियों को काफी प्रोत्साहन मिला। जापान ने चीन पर आक्रमण कर मंचूरिया पर अधिकार कर लिया। अबिसिनिया मुसोलिनी की आक्रामक नीति का शिकार हुआ और मुसोलिनी की सफलता प्राप्त करते देख हिटलर ने ऑस्ट्रेलिया और चेकोस्लोवाकिया पर धावा बोल दिया। उसने पोलैंड पर भी चढ़ाई कर दी और इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ हो गया। तो किसने किया कि ऑस्ट्रेलिया और चेकोस्लोवाकिया हिटलर ने ऑस्ट्रेलिया और चेकोस्लोवाकिया पर धावा बोल दिया और उसने पोलैंड पर भी चढ़ाई कर दी। इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ हो गया।
गृह युद्ध, गुटबंदी और सैनिक संधियां भी द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार थी। शांति बनाए रखने के नाम पर यूरोप में अनेक संधियां हुई, जिसके परिणाम स्वरूप यूरोप पुनः दो गुटों में बंट गया। एक गुट का नेता जर्मनी बना और दूसरे गुट का नेता फ्रांस बना। इस गुटबंदी के पीछे सैद्धांतिक समानता और हितों की एकता थी। इटली, जापान और जर्मनी एक सिद्धांत फासिज्म में विश्वास रखते थे। उनकी नीति भी समान रूप से प्रसारवादी थी। ये राष्ट्र वर्साई की संधि से क्षुब्ध थे और हर हाल में थोपी गई शर्तों से मुक्ति चाहते थे। इसके विपरीत फ्रांस, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड इत्यादि देशों के हित एक थे, क्योंकि उन्हें वर्साई की संधि से बहुत लाभ हुआ था और ये हर हाल में उसे कायम रखना चाहते थे। इंग्लैंड शुरू में इस गुट में शामिल नहीं था, लेकिन परिस्थिति बस उसे भी इस गुट में सम्मिलित होना पड़ा। रूस तब तक अछूता था। दोनों गुट उसे संदेह की नजरों से देखते थे, लेकिन परिस्थिति बस जर्मनी ने रूस की ओर हाथ बढ़ाया। इस तरह गुटबंदी से संपूर्ण यूरोप का माहौल विषाक्त हो गया था और विषाक्त माहौल में शंका के लिए हर छोटी बात महत्वपूर्ण थी। दूसरा नेक्स्ट कारण क्या था कि हथियारबंदी। गुटबंदी और संशय के माहौल में प्रत्येक राष्ट्र अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे थे। परिणाम स्वरूप सशस्त्रीकरण को बढ़ावा मिला। ब्रिटिश सरकार जो निशस्त्रीकरण का उदाहरण पेश करना चाहती थी, तो ब्रिटिश के वित्त मंत्री चैम्बरलिन ने मार्च 37 में घोषणा की कि प्रतिरक्षा की व्यय की पूर्ति अब केवल कर लगाकर नहीं की जाएगी। उसने इसे प्रयोजन के लिए 40 करोड़ पौंड का ऋण लेने तथा पाँच वर्ष की अवधि में प्रतिरक्षा पर डेढ़ अरब पौंड व्यय करने का उनका उद्देश्य आक्रमण को रोकना है। प्रत्येक देश का रक्षा बजट बढ़ रहा था और नए नए हथियारों से प्रत्येक राष्ट्र अपनी सेना को सुसज्जित कर रहा था। नौसेना और वायुसेना पर जोर दिया जाने लगा था और इस सैनिक तैयारी ने असुरक्षा की भावना का संचार किया। तो उस टाइम पे ब्रिटेन का वित्त मंत्री कौन था? चैम्बरलिन था। और मार्च थर्टी सेवन में क्या घोषणा की कि प्रतिरक्षा की व्यय की पूर्ति अब केवल कर लगाकर नहीं की जाएगी। और इसके लिए उन्होंने क्या किया कि 40 करोड़ पाउंड का ऋण लेने और पाँच वर्ष की अवधि में प्रतिरक्षा पर डेढ़ अरब पाउंड व्यय करने का प्रस्ताव दिया। और उस टाइम के प्रधानमंत्री कौन थे? प्रधानमंत्री बाल्डविन ने था। उन्होंने इस प्रस्ताव का समर्थन किया। नेक्स्ट कारण क्या था कि राष्ट्र संघ की असफलता। राष्ट्र संघ की भ्रामक शक्तियां तथा सदस्य राष्ट्रों के सहयोग का अभाव भी द्वितीय विश्व युद्ध का कारण बना। राष्ट्र संघ ने छोटे छोटे राज्यों के मामलों को आसानी से सुलझा दिया, लेकिन बड़े राष्ट्रों के मामले में उसने अपने को अक्षम पाया और अंततः उसको इस कार्य के लिए समर्थ और शक्तिशाली राष्ट्रों का सहयोग नहीं मिला। हर निर्णायक कार्रवाई की घड़ी में शक्तिशाली राष्ट्रों ने अपने निहित स्वार्थ में हाथ खड़ा कर लिया और इस प्रकार राष्ट्र संघ की असफलता ने द्वितीय विश्व युद्ध का मार्ग प्रशस्त किया। तो राष्ट्र संघ का क्या था कि भ्रामक शक्तियां और सदस्य राष्ट्रों के सहयोग का अभाव द्वितीय विश्व युद्ध का एक बहुत बड़ा कारण बना। नेक्स्ट कारण था क्या क्या था कि विश्वव्यापी आर्थिक मंदी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1929-30 के काल में विश्वव्यापी आर्थिक मंदी आया। इससे उद्धार का कोई रास्ता निकट भविष्य में दृष्टिगोचर नहीं हो रहा था। 1931 में यह अपनी चरम सीमा पर पहुंच गया था और 1929 के बाद शरद काल में अमेरिका से यूरोप को ऋण मिलना बिल्कुल बंद हो जाना इस संकट की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय अभिव्यक्ति थी। इसके बाद ही सारे विश्व में क्रय शक्ति का ह्रास हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप कीमतों में व्यापक और अनिष्टकारी गिरावट हुई। बेकारी के आंकड़े हर देश में दिन दुने रात चौगुने बढ़ गए।
नेक्स्ट रीजन था कि नवीन विचारधाराओं जो कि हिटलर एवं मुसोलिनी का उदय। प्रथम विश्व युद्ध के बाद यूरोप में नाजीवाद और फांसीवाद का उदय हुआ। नए, इन नए सिद्धांतों के आधार पर जर्मनी में हिटलर के नेतृत्व में नाजी सरकार बनी और फांसीवाद के सिद्धांत के आधार पर मुसोलिनी के नेतृत्व में इटली में सरकार बनी। तो क्या था, जर्मनी में हिटलर के नेतृत्व में नाजी सरकार या नाजीवाद का जन्म हुआ और इटली में मुसलमान मुसोलिनी के नेतृत्व में फांसीवाद का सिद्धांत या फांसीवादी सरकार का गठन हुआ। इन दोनों सिद्धांत राष्ट्र के गौरव और शक्ति पर बल देते थे। फलतः इन दोनों राष्ट्रों ने दूसरे राष्ट्रों पर आक्रमण करना शुरू कर दिया, जिससे विश्व युद्ध की परिस्थितियां पैदा हुई। इन दोनों राष्ट्रों ने राष्ट्रीय गौरव के लिए साम्राज्यवादी लिप्सा को ही आधार बनाया। जापान, जर्मनी और इटली अपने साम्राज्य का विस्तार कर अपनी आर्थिक परेशानियों को दूर करना चाहते थे और अपने राष्ट्र का नाम गौरवान्वित करना चाहते थे। जापान 19वीं शताब्दी के अंत तक एक शक्तिशाली और औद्योगिक देश बन चुका था और प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात उसे भी प्रादेशिक लाभ हुआ, लेकिन उसके लिए उपनिवेश निहायत जरूरी हो गया था, जिसके कारण वो अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए कोशिश करने लगा और 1931 ईस्वी में उसने चीन पर आक्रमण किया। कौन? जर्मनी। और उसके एक क्षेत्र मंचूरिया पर कब्जा कर लिया। उसका ये आक्रमणकारी अभियान चलता रहा और वो जर्मनी और इटली का सहयोगी बनकर द्वितीय विश्व युद्ध में बर्मा इत्यादि को जीता हुआ भारत पर भी आक्रमण करने की योजना बनाने लगा। इस तरह जर्मनी, इटली और जापान की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा द्वितीय विश्व युद्ध का कारण बनी। ओ सॉरी, यहाँ पे 1931 में जर्मनी ने नहीं, जापान ने चीन पर आक्रमण करके उसके मंचूरिया पर कब्जा कर लिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हिटलर का चित्र है और ये है मुसोलिनी का चित्र। नेक्स्ट कारण था तुष्टिकरण की नीति। इंग्लैंड की तुष्टिकरण की नीति भी बहुत हद तक द्वितीय विश्व युद्ध के लिए जिम्मेदार थी। पश्चिमी पूंजीवादी देश साम्यवादी रूस को नफरत की दृष्टि से देखते थे। वे चाहते थे कि हिटलर किसी भी तरह सोवियत रूस पर हमला कर दे, जिससे दोनों देश कमजोर हो जाए और जब तक ये हस्तक्षेप करके दोनों शक्ति को बर्बाद कर देंगे। इसलिए शुरू में पश्चिम के राष्ट्र हिटलर की मांगों को स्वीकार करते रहे और जब इन लोगों ने देखा कि हिटलर की मांग और महत्वाकांक्षा बढ़ती जा रही है तो अपना हाथ खींचना शुरू कर दिया। तब तक देर हो चुकी थी। तुष्टिकरण की दिशा में अंतिम कदम म्यूनिख समझौता या म्यूनिख पैक्ट था। हिटलर सुडेटनलैंड पर अधिकार करना चाहता था। इसके लिए 1938 में म्यूनिख में हिटलर और मुसोलिनी मिले, जहां इंग्लैंड और फ्रांस ने हिटलर फ्रांस ने हिटलर के सुडेटनलैंड पर अधिकार को मान्यता दे दी। 1939 में हिटलर ने पूरे चेकोस्लोवाकिया पर अधिकार कर लिया। उसके बाद डेंजिग बंदरगाह और पोलिश गलियारे की मांग पोलैंड से की। पोलैंड इसके लिए तैयार नहीं हुआ, इसकी वजह से जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया। तो 1938 में जो म्यूनिख फैक्ट हुआ था उसमें क्या था कि हिटलर और मुसोलिनी मिले और इंग्लैंड और फ्रांस ने हिटलर को सुडेटनलैंड पर अधिकार करने को मान्यता दे दी और 1939 में हिटलर ने पूरे चेकोस्लोवाकिया पर अधिकार कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, उसने डेंजिग बंदरगाह था और पोलिश गलियारा की मांग पोलैंड से की, लेकिन पोलैंड देने के लिए तैयार नहीं हुआ, तो इसकी वजह से क्या किया, जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया।
अब तत्कालीन कारण और युद्ध का आरंभ। 1 सितंबर 1939, फर्स्ट सितंबर 1939 को जैसे ही जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया, इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध का शुरुआत हो गया। ब्रिटेन और फ्रांस ने दो दिन बाद थर्ड सितंबर 1939 को जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब शुरू हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध फर्स्ट सितंबर 1939 को जैसे ही जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया, उसके दो दिन बाद ही ब्रिटेन और फ्रांस ने थर्ड सितंबर 1939 को जर्मनी के विरुद्ध घोषणा कर दी। रूस अपनी सुरक्षा के लिए बाल्टिक के तीनों राज्यों एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया पर अपना प्रभाव जमाना चाहता था। तो कहाँ बाल्टिक के तीन क्षेत्र क्या कहते हैं? एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआन-, लिथुआनिया पे कौन अपना प्रभाव जमाना चाहता था? रूस। सितंबर अक्टूबर के महीनों में उपयुक्त तीनों देशों के विदेश मंत्रियों को मास्को बुलाया गया और तीनों विदेश मंत्रियों ने सोवियत संघ से पारस्परिक सहयोग की संधि कर ली। इस संधि के अनुसार सोवियत संघ के उपयुक्त तीनों राज्यों में सेना रखने की अनुमति मिल गई। बदले में सोवियत संघ ने इन राज्यों की प्रादेशिक अखंडता को बनाए रखने का वादा किया। फिनलैंड पर अपना प्रभाव रखना रूस अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। रूस और फिनलैंड में इस विषय पर वार्ता भी चल रही थी, लेकिन इसी बीच दोनों में वार्ता भंग हो गई और सोवियत संघ ने फिनलैंड पर आक्रमण कर दिया। 12 मार्च 1940 को, 12 मार्च 1940 को फिनलैंड ने आत्मसमर्पण कर दिया। उसी दिन फिनलैंड और सोवियत संघ में एक संधि हुई जिसके अनुसार सोवियत को वे सारी सुविधाएं प्राप्त होगी जिसको अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। तो 12 मार्च 1940 को जो सोवियत संघ का किसके फिनलैंड के विरुद्ध युद्ध चल रहा था, तो फिनलैंड हार गया और सोवियत रूस को वो सारी सुविधाएं प्राप्त होगी जिसको अपनी सुरक्षा के लिए आवश्यक समझता था। अब नॉर्वे, डेनमार्क, हॉलैंड, बेल्जियम और फ्रांस पर विजय। 9 अप्रैल 1940 को जर्मनी ने नॉर्वे और डेनमार्क को हराया और उसकी सेना आगे बढ़ने लगी। जून 1940 तक बेल्जियम और फ्रांस पर कब्जा जमा लिया और 22 जून 1940 को फ्रांस ने आत्मसमर्पण कर दिया। इसी बीच इटली भी जर्मनी की ओर से युद्ध में शामिल हो गया। फिर इटली जो था एक बार फिर से जर्मनी की ओर से युद्ध में शामिल हो गया था। रूस पर आक्रमण। 22 जून 1941 को जर्मनी ने रूस पर आक्रमण किया और एक बड़े भूभाग को अपने कब्जे में कर लिया। साथ ही पुनः जर्मन सेना मास्को की ओर बढ़ने लगी, मगर रूस ने इसका डटकर मुकाबला किया और जर्मनी को पीछे हटना पड़ा। जब जर्मनी को मास्को क्षेत्र अपनाने में विफलता मिली तो उसने रूस के दक्षिणी भाग पर आक्रमण किया। अगस्त 1942 ईस्वी में जर्मन सेना स्टालिनग्राड ग्रैड के निकट तक पहुंच गई। यह युद्ध करीब पाँच महीनों तक चला और अगस्त सितंबर में स्टालिन ने अपनी सुरक्षा व्यवस्था का पुनर्गठन किया और रूसी सेना एवं नागरिकों को नई उत्साह से शत्रु को रोकने की प्रेरणा दी। आगे ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने रूस जाकर स्टालिन को मित्र राष्ट्र की योजना समझाई और इसकी स्वीकृति प्राप्त कर ली। तदुपरांत रूसी सेनाओं ने जर्मनी के विरुद्ध प्रबल प्रत्याक्रमण प्रत्याक्रमण आरंभ कर दिया। अंततः फरवरी में रूस की सेना जर्मनी को हराने में सफल हुई और फरवरी 1943 ईस्वी में हजारों जर्मन अफसर और सैनिकों ने आत्मसमर्पण कर दिया। तो फाइनली क्या हुआ कि फरवरी 1943 में जर्मन की सेना जो सोवियत संघ या रूस के, के खिलाफ लड़ रही थी, उन्होंने वो उन्होंने आत्मसमर्पण कर लिया। तो क्या हुआ कि जा, जापान द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण।
जापान ने 7 दिसंबर 1941 को हवाई द्वीप स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला किया। कब किया? 7 दिसंबर 1941 को। इसके कारण अमेरिका का प्रशांत महासागर स्थित बेड़ा जो वहां रखा गया था तहस नहस हो गया। तो क्या हुआ वहां पे पर्ल हार्बर में क्या था कि अमेरिका का प्रशांत महासागर स्थित बेड़ा जो वहां रखा गया था तहस नहस हो गया, जिसकी वजह से अमेरिका ने 8 दिसंबर 1941 को जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। तो उन्होंने क्या किया, 8 दिसंबर 1941 को अमेरिका ने जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की। उसके बाद जर्मनी और इटली ने अमेरिका के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। तो अब जर्मनी और इटली एक साथ मिल गया और उन्होंने क्या किया, अमेरिका के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी, क्योंकि जर्मनी और इटली जापान का दोस्त था। अमेरिका के युद्ध में शामिल होने के बाद से अमेरिकी महाद्वीप के सारे देश जर्मनी, इटली और जापान जो धुरी राष्ट्र कहलाए, जर्मनी, जापान और इटली क्या कहलाए, धुरी राष्ट्र कहलाए, के विरुद्ध युद्ध में शामिल हो गए। दूसरा मोर्चा यूरोप में 1942 ईस्वी के बाद जर्मनी और सोवियत संघ के बीच घमासान लड़ाई हुई। इसमें जर्मनी बुरी तरह पराजित हुआ। जर्मनी की इस पराजय में द्वितीय मोर्चा की महत्वपूर्ण भूमिका रही। दूसरे मोर्चे में अमेरिका, इंग्लैंड, रूस और फ्रांस आते थे, है ना। दूसरे मोर्चे में कौन कौन आते थे? अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, फ्रांस और फ्रांस आते थे। ये सब मिलकर अब जर्मनी को पराजित करने में करने का प्रयास किया और 6 जून 1944 को जर्मन सेना परास्त हो गई। तो 6 जून 1944 को जर्मन सेना कहाँ परास्त हो गई? अमेरिका, इंग्लैंड, रूस और फ्रांस के विरुद्ध जब ये जो ये युद्ध लड़ रहे थे। इसके पहले ही इटली पूर्णतः पराजित हो मित्र राष्ट्रों से संधि कर चुका था। तो जो मुसोलिनी जो था हिटलर का दोस्त था, उसका साथ छोड़ के क्या होता कि मित्र राष्ट्रों से संधि कर चुका था। अंततः 7 मई 1945 को जर्मनी ने भी आत्मसमर्पण कर दिया। मित्र राष्ट्रों ने जुलाई 1945 ईस्वी को जापान पर भीषण आक्रमण किया और 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने युद्ध के दौरान अत्यधिक विकसित हथियार एटम बम जापान के हिरोशिमा नामक नगर में गिराया। फलतः हिरोशिमा का नामो निशान मिट गया। दूसरा एटम बम 9 अगस्त 1945 को नागासाकी शहर पर गिराया और नागासाकी भी नेस्तनाबूद हो गया। जापान के सामने आत्मसमर्पण के सिवा कोई विकल्प नहीं था और जापान ने 2 सितंबर 1945 को आत्मसमर्पण कर दिया और इसके साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट घटना जो था वो क्या था कि 6 जून 1944 को ही जर्मन सेना क्या थी, हार चुकी थी और उन्होंने और इसको हारता देख सबसे पहले क्या था, इटली जो पहले ही हार चुका था उसने क्या कि 7 मई 1945 को जर्मनी का साथ छोड़कर मित्र राष्ट्रों के साथ संधि कर लिया। अब बचा था जापान। तो मित्र राष्ट्रों ने क्या किया, जापान को हराने के लिए 1945 में जापान पर भीषण आक्रमण किया और इसमें क्या किया कि 6 अगस्त 1945 को एक नागा हिरोशिमा में एटम बम गिराया। फलतः हिरोशिमा का नाम निशान मिट गया और दूसरा एटम बम 9 अगस्त 1945 को नागासाकी में गिराया, है ना। इससे क्या हुआ कि दोनों शहर नेस्तनाबूद हो गया और जर्मन फल और फाइनली जापान ने आत्मसमर्पण कर दिया।
तो द्वितीय विश्व युद्ध के क्या क्या परिणाम हुए? तो पहला था कि धन जन की हानि। इस युद्ध में व्यापक धन जन की हानि हुई। यह इतिहास का सबसे विनाशकारी युद्ध था। फांसीवादियों ने यूरोप के एक बड़े भाग को बहुत बड़ा कब्रिस्तान बना रखा था। लगभग साठ लाख यहूदियों का जर्मनी ने मौत के घाट उतार दिया था। लाखों लोगों की हत्या यंत्रणा शिविरों में कर दी गई। जापान पर की गई बमबारी और इससे हुई क्षति का आकलन संभव नहीं था। इस युद्ध में जितने लोग काल कलवित हुए उसका इतिहास में कोई उदाहरण नहीं मिलता। द्वितीय विश्व युद्ध में पाँच करोड़ से अधिक लोग मौत के घाट उतार दिए गए थे और इसमें लगभग 2.2 करोड़ सैनिक और 2.8 करोड़ से अधिक नागरिक शामिल थे और लगभग डेढ़ करोड़ लोग यंत्रणा शिविरों या फांसीवादियों के आतंक के कारण मारे गए थे। पोलैंड के 60 लाख लोग मारे गए थे, जो कुल संख्या का लगभग 20 प्रतिशत थी और इससे भयावह नुकसान सोवियत संघ का हुआ था। उसके दो करोड़ लोग मारे गए थे, जो आबादी का दसवां हिस्सा थी। जर्मनी का लगभग 60 लाख से अधिक लोग मारे गए थे, जो लगभग आबादी का लगभग दसवां भाग था। मानवीय क्षति से अलग बड़े पैमाने पर भौतिक संसाधनों का भी क्षय हुआ। अनेक प्राचीन नगर पूरी तरह नष्ट हो गए। द्वितीय विश्व युद्ध की कुल लागत बहुत ऊंची थी और अनुमान के अनुसार ये लागत लगभग तेरह खरब चौरासी अरब नब्बे करोड़ डॉलर थी। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान तबाही के लिए नए नए हथियारों का विकास और उपयोग हुआ। इनमें सबसे भयानक था परमाणु बम। परमाणु बम का सबसे पहले इस्तेमाल संयुक्त राज्य अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के खिलाफ किया। परमाणु बम का पहला परीक्षण जुलाई 1945 में किया गया था। जर्मनी तब तक आत्मसमर्पण कर चुका था। यूरोपीय श्रेष्ठता और उपनिवेशों का अंत। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एशिया महाद्वीप से यूरोपीय राष्ट्रों की प्रभुता लगभग समाप्त हो गई। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत, श्रीलंका, बर्मा, मलाया, हिंदेशिया, मिस्र इत्यादि ने स्वतंत्रता पाई। यूरोपीय श्रेष्ठता का भी अंत हुआ। यूरोपीय श्रेष्ठता का भी अंत हुआ। कहा जाता है कि इंग्लैंड के राज्य में कभी सूरज नहीं डूबता और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से वह डूबने लगा। इंग्लैंड की शक्ति का ह्रास और रूस तथा अमेरिका की शक्ति में वृद्धि। प्रत्यक्ष रूप से तो युद्ध में जर्मनी, जापान और इटली की हार हुई थी, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से इस युद्ध में इंग्लैंड की भी पराजय हुई। युद्ध के बाद इंग्लैंड विश्व की सबसे बड़ी शक्ति नहीं रह गया। इंग्लैंड के उपनिवेश मुक्त हो गए। इंग्लैंड की शक्ति और संसाधन सीमित हो गए और इसके बदले में अमेरिका और रूस अपनी असीम आर्थिक संसाधनों के साथ विश्व की राजनीति में शक्तिशाली देश के रूप में उभरे। नेक्स्ट क्या था कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण कर विश्व शांति को कायम करने की चेष्टा की गई। द्वितीय विश्व युद्ध ने शांति और अशांति के दो निर्णायक केंद्र, परमाणु बमों का विकास और शस्त्रीकरण और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना को सामने लाया, जो आज भी संपूर्ण विश्व को नियंत्रित निर्देशित कर रहे हैं। विश्व में गुटों का निर्माण। पहले विश्व की राजनीति में इंग्लैंड छाया हुआ था, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व साम्यवादी और पूंजीवादी खेमे में बट गया। साम्यवादी खेमा का नेतृत्व सोवियत रूस कर रहा था तो पूंजीवादी खेमा का नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। एक गुट निरपेक्ष राज्यों के संघ के रूप में तीसरा खेमा सामने आया। यह मूलतः नवोदित, स्वतंत्र और विकासशील राष्ट्र थे। पूंजीवादी राष्ट्र और उनकी साम्राज्यवादी मंशा का स्वरूप भी बदल गया। अब पूंजीवादी राष्ट्र सीधे सीधे उपनिवेशों की स्थापना से बचने लगे और औपनिवेशिक देशों के आर्थिक तंत्र तक अपने को केंद्रित करने लगे। इस प्रकार साम्राज्यवाद का भी स्वरूप बदला।
तो आप यह चैप्टर यहीं पे समाप्त हो रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.